Doubtnut पर होगा अब आपके सारे Physics chemistry maths doubts का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
हेलो स्टूडेंट, इस क्वेश्चन में दिया गया है कि एक स्लाइड प्रोजेक्टर है, ठीक है ना, स्लाइड को प्रोजेक्ट कर रहा है जो कि ना 500 टाइम्स जो है ना उससे जितना उसका इमेज है उससे बड़ा दिखाती है, ठीक है ना। और स्क्रीन जो बोला गया ना 10 सेंटीमीटर दूर है, ठीक है। अब बोल रहा है इसके आगे क्वेश्चन में कि assume that projector consider single convex lens, मतलब उसमें एक सिंगल convex lens लगा हुआ है, ठीक है, जिसको जो कि magnification के लिए यूज किया जाता है। और इसके आगे क्वेश्चन बोल रहा है कि if the screen is move two centimetre closer, अगर स्क्रीन को जो है ना दो सेंटीमीटर क्लोज मूव करें तो कितना डिस्टेंस से, तो कितना डिस्टेंस से जो है ना हमें स्लाइड जो है मूव करना पड़ेगा टुवार्ड्स, यानी कि आ, इस लेंस के तरफ या फिर लेंस से दूर कितना सेंटीमीटर करना पड़ेगा, ठीक है। और बोल रहा है कि इमेज रिमेन फोकस्ड, मतलब कि ताकि इमेज जो है ना फोकस्ड रहे स्क्रीन पे। और बोल रहा है कि magnification उसका कितना होगा। तो चलिए हम फाइंड करते हैं इस केस में। तो सबसे पहले तो हमें क्या क्या दिया हुआ है, लिखते हैं कि v इक्वल टू यहाँ पे 10 सेंटीमीटर दिया हुआ है, v equal to 10 centimetre यहाँ पे दिया हुआ है कि स्क्रीन 10 सेंटीमीटर अवे लिखा हुआ है, तो v equal to 10 centimetre हो गया जहाँ पे कि उसका इमेज बन रहा है, ठीक है। तो और बोला हुआ है कि 500 टाइम्स इनलार्ज है, तो magnification क्या होता है कि magnification होता है minus v upon U equal to H I upon H O होता है, ठीक है, इक्वल टू 500 दिया हुआ है। तो यहाँ पे माइनस we हम upon U equal to 500 हम लोग कह सकते हैं, और यहाँ से आ जाता है u equal to minus V upon five hundred. अब यहाँ अगर v का वैल्यू रखें तो हमारा आ जाता है minus ten upon five hundred centimetre equal to minus two point zero centimetre हमारा u आ जाता है। तो हम ये ध्यान रखेंगे बात, u है हमारा minus two point zero centimetre, ठीक है। इसके आगे हम बोलता है, इसके आगे अगर हम ना लेंस फार्मूला लगाएं, लेंस फार्मूला क्या होता है, लेंस फार्मूला होता है one upon V minus one upon U equal to one upon F, where V is क्या है, position of image, position of object is U and focal length है, ठीक है। अब यहाँ पे हम पुट करते हैं one upon F equal to हो जाता है one upon V minus one upon U, जो कि हो जाएगा वन अपॉन वी जो है कितना है टेन। यहाँ पे हमें लोग एक, हम एक चीज़ गलती कर दी है कि ये जो है टेन सेंटीमीटर में नहीं है, ये मीटर में है, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखेंगे हम यूनिट का। तो यहाँ पे टेन मीटर हो जाएगा माइनस माइनस वन अपॉन वी कितना, यू कितना हो गया हमारे पास, माइनस का है टू, तो minus minus plus two, unit किस में है ये सेंटीमीटर में, ठीक है। ये खास तौर से हम लोग ध्यान रखेंगे।
अब सेकेंड केस में बोल रहा है कि स्क्रीन जो है ना, अब बोल रहा है स्क्रीन को टू मीटर क्लोज लेते आ गए। अगर टू मीटर को स्क्रीन क्लोज ले जाएँगे तो v कितना हो जाएगा, v equal to eight metre हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे स्क्रीन जो है ना, स्क्रीन को टू मीटर क्लोज ले गए हैं, ठीक है। तो v equal to हमारा हो गया एट मीटर। अब कितन, अब बोलता है कि कितना आ, जो है हमें मूव करना पड़ेगा, what's what distance should the slide to be move towards और अवे फ्रॉम द लेंस, कितना मूव करना पड़ेगा। तो यानी कि ऑब्जेक्ट कितना हमें कितना हो, होगा, तो ऑब्जेक्ट हम यू डैश मानते हैं, यही हमें निकालना है, ठीक है। तो चलिए हम निकालते हैं कितना मूव कर देंगे। तो one upon v minus one upon u dash equal to one upon F. एक बार फिर हम लोग लेंस फार्मूला का यूज करते हैं और हम चलिए फाइंड करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे one upon u dash equal to क्या हो जाएगा, one upon v minus one upon F, जो कि है वन अपॉन वी कितना है हमारे पास, वन अपॉन वी है वन अपॉन एट मीटर, ठीक है, यहाँ पे minus one upon ten metre minus one upon two centimetre, ठीक है। और यहाँ से अगर यू डैश निकालें, वन अपॉन यू डैश, ठीक है, तो निकल जाएगा one upon forty metre minus one upon two centimetre. अब यहाँ पे थोड़ा सा मैथमेटिक्स का यूज करेंगे, one upon u dash equal to, पहले तो इसको सेंटीमीटर हम बदल लेते हैं, तो यहाँ पे four thousand centimetre minus one upon two centimetre. अगर हम मैथमेटिक्स का यूज किए तो यहाँ पे यू डैश इक्वल टू ये बाहर निकाल रहे हैं, minus one upon two centimetre बाहर निकाल रहे हैं, तो हमारा अंदर में क्या हो गया, अंदर में हो जाता है हमारा one minus one upon two thousand आ जाता है, ठीक है। और अब यहाँ से अगर यू डैश निकालने की कोशिश करें तो टू सेंटीमीटर माइनस साइन के साथ into one upon one upon two thousand, इसका भी इन्वर्स करना पड़ेगा, इसका इन्वर्स किए इसका भी इन्वर्स करना पड़ेगा। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, u dash equal to minus का टू सेंटीमीटर, अगर यहाँ पे पावर माइनस वन है तो हम इसको लिख सकते हैं one plus one upon two thousand लिख सकते हैं, ठीक है। और u dash equal to minus two point zero centimetre minus one upon one thousand, ठीक है, सेंटीमीटर से है। इसको यहाँ पे हम मल्टीप्लाई किए और इसको यहाँ पे हम मल्टीप्लाई किए तो हमारे पास आ गया minus two point zero centimetre minus one point thousand centimetre, ठीक है। अब देखिए पहले हमारा यू, यू डैश हमारा पहले कितना था, पहले केस में माइनस टू पे था, यहाँ पे देख रहे हैं u equal to minus two, two point zero centimetre पे था, और यहाँ पे कितना आ गया, पहले हमारा यू था कितना पे, माइनस टू पॉइंट जीरो सेंटीमीटर पे था। अब कितना हो गया यू डैश में, minus two point zero centimetre minus one upon thousand centimetre पे आ गया। तो हमें मूव कितना करना पड़ा, मूव करना पड़ा only one upon thousand centimetre minus sign के साथ, ठीक है। माइनस साइन साइन क्या बताता है यहाँ पे, माइनस साइन बताता है कि हमें स्लाइड करना पड़ेगा away from the, away from the lens, ठीक है। हमें मूव करना पड़ेगा अवे फ्रॉम द लेंस, कितना, one upon thousand centimetre away from the lens हमें मूव करना पड़ेगा, ठीक है। यही हमारा हो गया आंसर, कितना हमें मूव करना पड़ेगा, तो वन अपॉन थाउजेंड सेंटीमीटर, ठीक है। समझ गए आप लोग।